Hi everyone, welcome to my channel educationphile। और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ए एन यू यूनिवर्सिटी के अंदर जो b.ed के अंदर टॉपिक है classroom behaviour management, problems, mistake, disciplinary practices, corporal punishment, classroom rules, routines and regulations. ठीक है, तो ये टॉपिक है classroom management, leadership and action research में। तो जल्दी से देखते हैं क्या होता है ये सभी कुछ, और I will try my best कि इस वीडियो से आपको एक जनरल आइडिया लग जाए कि पर्टिकुलर, अ, इस टॉपिक में लिखना क्या है या पर्टिकुलर टॉपिक किस बारे में बात करता है। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप कर सकते हो। चलो, तो बेसिकली देखो, बिहेवियरल प्रॉब्लम जैसा कि नाम में ही है, बिहेवियरल problems क्या हो सकती हैं, मतलब बच्चों के व्यवहार के साथ जो भी दिक्कत है, और वो हो सकता है बहुत ज़्यादा कारण है उसके, हो सकता है कोई साइकोलॉजिकल दिक्कत हो बच्चों के अंदर, है ना, हो सकता है उनकी सोसाइटी में पीयर में वैसी चीज़ें करना अलाउ हो, या उन चीज़ों के लिए उनको ज़्यादा डांटा ना जाता हो, या उनके लिए उनको रोका टोका या इंटरप्ट ना किया जाता हो। ठीक है, हो सकता है कोई फैमिली problems हो जिसके कारण वो पर्टिकुलर बिहेवियर कर रहे हों, और इसी तरह से हो सकता है कोई फिजिकल प्रॉब्लम हो या कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, जिसके कारण क्लासरूम में हो सकता है बिहेवियरल प्रॉब्लम अराइज हो जाए। बिहेवियरल प्रॉब्लम क्या क्या हो सकती है? हो सकता है एक स्टूडेंट दूसरे स्टूडेंट को तंग करता हो। क्लासरूम में कई बच्चे हमने नॉर्मली देखा है कि बच्चे घूमते रहते हैं, रोम करते रहते हैं, पढ़ाते वक्त भी या आगे पीछे देखते रहते हैं, बच्चों को तंग करते रहते हैं, है ना। बच्चे बात करते रहते हैं अननेसेसरीली, मतलब टीचर वहाँ पे क्लास ले रहा है, लेक्चर ले रहा है, कुछ बता रहा है और कुछ बच्चे बोलते रहते हैं। ठीक है, या मिसबिहेव करना दूसरे बच्चों के साथ या इवन टीचर के साथ, ऐसा कई बच्चे करते हैं। क्लासमेट्स को, टीचर्स को डिस्टर्ब करना किसी भी तरह से, है ना, डिसरिस्पेक्ट करना स्टूडेंट्स को या टीचर्स को, तो ये सभी चीज़ें हो सकती हैं बिहेवियरल प्रॉब्लम हो क्लासरूम के अंदर। चलो देन है disciplinary practices क्या हो सकती हैं, या हिंदी में इसको कहते हैं कि अनुशासनात्मक आचरण। तो बेसिकली क्या है, अनुशासन के अकॉर्डिंग या अनुशासन बनाए रखने के लिए कुछ नॉर्म्स होते हैं, कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं, या आप कह सकते हैं कुछ नियम कानून होते हैं, रेगुलेशन होते हैं, एक्शन होते हैं, जिसके जरिए जो भी टीचर्स हैं या जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है वो डिसिप्लिन मेंटेन करना चाहते हैं, स्कूल में अनुशासन मेंटेन करना चाहते हैं, क्योंकि जब अनुशासन अच्छे से नहीं होता है तो लर्निंग अच्छे से नहीं होती है। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर टॉपिक का मतलब यही है कि इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करके किसको एनहेंस करना है, लर्निंग को एनहेंस करना है, और जो भी अनडिजायर्ड बिहेवियर है, बिहेवियरल डिस्टर्बेंस है क्लास में, उसको कम करना है। ठीक है, तो अगर डिसिप्लिन स्कूल में बहुत ज़्यादा मेंटेन है तो लर्निंग को अपने आप ही सपोर्ट करेगा। क्यों? क्योंकि सब कुछ एक प्रॉपर मैनेज में, प्रॉपर ऑर्डर में चलता रहेगा। और अगर डिसिप्लिनरी एक्शन या डिसिप्लिनरी प्रॉब्लम है तो लर्निंग ऊपर नीचे हो सकती है। क्यों? क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्बेंस है और लर्निंग अच्छे से नहीं होगी। तो disciplinary practices में वो सभी रूल्स रेगुलेशंस है जिसके द्वारा एक टीचर रूल को बनाए रखता है। ये सभी स्कूल्स में होती हैं ताकि बच्चों में एक प्रॉपर बिहेवियर को मेंटेन रखा जा सके। क्योंकि हमने देखा है कि जब डिसिप्लिन होता है स्कूल में तो बच्चे ओवरऑल उसी एनवायरनमेंट में काम करना सीख जाते हैं और वो उनको लाइफ में भी आगे जाके हेल्प करता है और लर्निंग के लिए अच्छा तो है ही डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन से रिलेटेड कौन-कौन सी प्रैक्टिस हो सकती हैं जो कि स्कूल्स में यूज हो सकती हैं? Proper rules, proper rules and regulation use कर सकते हैं ना, जो भी मतलब नियम कानून है उनको हम बच्चों पे, बच्चों को बता सकते हैं कि इन्हीं के अकॉर्डिंग काम करना है। जो भी प्रॉब्लम है उसको स्टार्टिंग में सॉल्व कर लेना, चाहे किसी भी स्टूडेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम है या किसी टीचर से रिलेटेड प्रॉब्लम है। टाइम टू टाइम टीचर को और एडमिनिस्ट्रेशन को अथॉरिटी दिखानी पड़ती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हो जाओ तो जो स्टूडेंट होते हैं, लर्नर होते हैं, वो बातें नहीं मानते हैं। ठीक है, preventive, supportive and corrective measures लेना, मतलब प्रिवेंटिव मेजर्स तो क्या है, कानून है। सपोर्टिव मेजर हो सकता है हम बच्चों से बात करें कि भाई क्या प्रॉब्लम है। करेक्टिव मेजर्स है कि उनको पनिश करना उनके बिहेवियर के अकॉर्डिंग। डिसिप्लिनरी प्रॉब्लम को अगर रोकना है तो क्लासरूम को बहुत ही ज़्यादा इंटरेक्टिव या एंगेजिंग बना दो, मतलब बच्चे लर्निंग में ही एंगेज रहें, उसी में लगे रहें और उनको बिहेवियरल डिस्टर्बेंस करने का टाइम ही ना मिले। ठीक है, जो भी अच्छा बिहेवियर है उसको रिवॉर्ड दो, जो भी बुरा बिहेवियर है उसको पनिश करो, या जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं उस बैड बिहेवियर के लिए वो करना चाहिए। चलो देन आते हैं corporal punishment. तो corporal punishment क्या होता है? शारीरिक दंड होता है, लेकिन ये हम समझ सकते हैं कि किसी भी तरह का फिजिकल या मेंटल पनिशमेंट हो सकता है, किसी भी तरह का पेन हो सकता है जो कि टीचर्स के द्वारा या एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा दिया जाता है। क्योंकि जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन चीज़ थी, दंड देना या corporal punishment देना या शारीरिक दंड देना। ठीक है, है ना, क्योंकि ये सभी चीज़ें हमारे कंटेक्स्ट में बहुत ही ज़्यादा मैच करती हैं कि डंडे से पिटाई करना, थप्पड़ टीचर मार देते थे, इवन पंचिंग भी कर देते थे लड़कों को, है ना। और मुर्गा बनना बहुत ही ज़्यादा कॉमन है इंडियन कंटेक्स्ट में, है ना। मुझे लगता कि 2010 से पहले ऐसा कोई स्टूडेंट होगा जो कि मुर्गा ना बना हो। आई थिंक 70% स्टूडेंट तो बने ही हैं, है ना।
तो बेसिकली ये सभी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल हैं, बहुत ही ज़्यादा साइकोलॉजी को इम्पैक्ट करती हैं। इसीलिए जो corporal punishment है वो टाइम के साथ धीरे धीरे बंद कर दी गई है। इससे क्या होता है, जो भी बच्चा है ना बहुत ही ज़्यादा डर जाता है, उसको रिलेशनशिप बनाने में, संबंध बनाने में एक टीचर के साथ या स्टूडेंट के साथ दिक्कत हो जाती है। क्यों दिक्कत हो जाती है? क्योंकि जब वो स्कूल में पहला स्टेप लेता है और वो देखता है कि टीचर वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पिटाई करते हैं, तो उसके मन में डर बन जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। इसका बहुत प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है मेरे पास। मेरे भाई का एडमिशन हुआ था, मतलब मेरे भैया का एडमिशन हुआ था, वो पहला दिन था स्कूल में, और उस स्कूल में इतनी ज़्यादा पिटाई होती थी कि मेरे भाई ने वो पर्टिकुलर स्कूल छोड़ दिया और मेरे पापा को दूसरे स्कूल में उनका एडमिशन करवाना पड़ा। तो ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल होंगे आपके पास भी, और ये बहुत सही बात है कि corporal punishment का कई बार बहुत ही ज़्यादा बुरा इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो इसी के चलते क्या हुआ, आरटीई एक्ट में 2009 में सेक्शन 70 में क्या दिया कि जो भी corporal punishment है वो बिल्कुल बंद कर दी गई और किसी भी तरह की जो भी मेंटल हरासमेंट है उसको भी बंद कर दिया गया, ठीक है। सेक्शन 75 ऑफ जे जे एक्ट ये कहता है कि अगर कोई पनिश करता है या मतलब शारीरिक दंड देता है तो उसको पाँच साल की सज़ा हो सकती है या पाँच लाख का जुर्माना हो सकता है। अगर कोई भी बच्चों पे क्रूअल्टी दिखाता है, अगर कोई भी बच्चों पे निर्दयता दिखाता है तो उसके खिलाफ ये सभी चीज़ें हो सकती हैं और दस साल की जेल भी हो सकती है अगर बच्चा उसे मेंटली अफेक्ट हो जाए या इस तरह से अफेक्ट हो जाए कि उसको रेगुलर काम करने में दिक्कत हो, ठीक है। तो ये सभी प्रावधान हैं corporal punishment के लिए। चलो देन आते हैं classroom rules. तो बेसिकली ये क्या है, प्रिवेंटिव मेजर्स हैं। सिंपली बच्चों को बताना कि ये पर्टिकुलर रूल्स हैं और आपको इन्हीं रूल्स के अकॉर्डिंग चलना है। अगर आप इन रूल्स के अकॉर्डिंग नहीं चलोगे तो आप पे करेक्टिव मेजर्स अपनाए जाएंगे या सपोर्टिव मेजर्स अपनाए जाएंगे, ठीक है। तो इसमें क्या कह सकते हैं बच्चों को कि डू नॉट मिसबिहेव, किसी के साथ मिसबिहेव मत करो, क्लासरूम पे टाइम पे आओ, टाइम पे लीव करो, है ना। क्लासरूम में चीटिंग नहीं करनी है, एग्जाम में या टेस्ट में जो भी पढ़ा रहे हैं उस पर अटेंशन दिया जाए, ध्यान दिया जाए। किसी भी तरह की स्कूल प्रॉपर्टी को हार्म नहीं करना है। स्कूल में आना है तो फुल यूनिफॉर्म में आना है। ये क्या हो सकते हैं, classroom rules हो सकते हैं, ठीक है, जो भी कक्षा के नियम है। क्लासरूम में किसी भी तरह का गंद नहीं करना है, लीटर नहीं करना है। क्लासरूम में किसी भी तरह का डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। जो भी असाइनमेंट है, होमवर्क है, उसको टाइम पे ख़त्म करना है। और क्लासरूम में सभी की रिस्पेक्ट करना, चाहे वो स्टूडेंट हैं, टीचर हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, सभी की रिस्पेक्ट करनी होगी और किसी भी तरह का बुलिंग या किसी को हर्ट नहीं करना है, ठीक है, मतलब किसी को भी कष्ट नहीं पहुंचाना है। ये सभी क्या है, classroom rules हो सकते हैं। और बेसिकली ये क्या है, प्रिवेंटिव मेजर्स हैं ताकि हम बिहेवियरल डिस्टर्बेंस को या बहुत ही ज़्यादा बैड बिहेवियर को रोक सकें।
या बिहेवियरल problems को रोक सकें। चलो देन आते हैं routines and regulations. तो ये बेसिकली क्या होते हैं, दिनचर्या या विनियम, या इनको कह सकते हैं प्रोसीजर्स भी कह सकते हैं। तो देखो routines को माना गया है, जो भी दिनचर्या है ना उसको माना गया है कि वो क्लासरूम को मैनेज करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। और जब क्लासरूम अच्छे से मैनेज होती है, कोई भी चीज़ लाइफ में मैनेज होता है, तो हम लर्निंग अच्छे से कर सकते हैं या अपने काम में अच्छे से बढ़ सकते हैं। तो क्लासरूम के बारे में बात करें तो मैनेजमेंट जहाँ पे अच्छा होता है वहाँ पे लर्निंग भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से होती है, ठीक है। मैनेजमेंट का मतलब यहाँ पे कि जहाँ पे डिस्टर्बेंस कम हो, बच्चे एंगेज कर रहे हो, बच्चे में एम्पैथी हो, सभी कुछ जगह पे रखा हो, तो वो क्लासरूम अच्छे से लर्निंग में अच्छी ही होगी, ठीक है। और routines और regulations को कह सकते हैं हम कि ये एक्टिविटी हैं जो कि रेगुलर इंटरवल पे रिपीट होती रहती हैं और इनको टाइम टू टाइम सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है और टाइम टू टाइम रिहर्स किया जाता है, ठीक है। क्यों रिहर्स किया जाता है? ताकि प्रॉपर मैनेजमेंट हो सके क्लासरूम का और प्रॉपर मैनेजमेंट से क्या है, लर्निंग अच्छी हो सके, ठीक है। जो भी routines और regulations है, मतलब दिनचर्या विनियम है, उनको अच्छे से डिजाइन किया जाता है, क्लासरूम के अकॉर्डिंग उनको अडेप्ट किया जाता है ताकि वो बच्चों के बिहेवियर में बदलाव ला सकें, इन्हें पॉजिटिव एक सकारात्मक वे में उनका बिहेवियर, उनका व्यवहार बदलने बदलने में हमें मदद मिले, ठीक है। ये सभी चीज़ें क्यों हैं? बिहेवियर ही चेंज करना है, है ना। इंडिविजुअल की पर्सनैलिटी, एटीट्यूड सबको चेंज करना है with the help of routines, regulation, classroom practices, disciplinary practices, जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं लर्निंग को एनहेंस करने के लिए और किसी भी इंडिविजुअल को एक होल इंडिविजुअल या होलिस्टिक डेवलपमेंट करने के लिए, ठीक है। और ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो भी routines हैं और regulations हैं वो पर्टिकुलर बच्चों की एज के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि छोटा बच्चा अगर है तो उससे चीज़ें गिरना बहुत ही ज़्यादा स्वाभाविक है, तो उसके लिए हम बच्चों को बार बार नहीं डांट सकते हैं। तो इसलिए बच्चों की एज के अकॉर्डिंग रूल्स एंड रेगुलेशन, मतलब routines and regulations होने चाहिए। चलो देन पढ़ते हैं कि कौन कौन से routines हो सकते हैं या regulations हो सकते हैं क्लासरूम के अंदर या ओवरऑल स्कूल में। टाइम पे काम ख़त्म करना एक तरह से क्या है, रूटीन है, दिनचर्या है, है ना। लाइब्रेरी यूज करना, लेबोरेटरी यूज करना, ये सभी चीज़ें किस में आती हैं, routines में आती हैं। कंप्यूटर यूज करना लेकिन regulations के साथ, जैसे हम कंप्यूटर लैब में जाते थे तो वहाँ पे हम अपने शूज उतार देते थे, या कंप्यूटर लैब में कहा जाता है कि अननेसेसरी किसी भी चीज़ों को मतलब टच मत करो, अगर नहीं पता है तो वो चीज़ें ओपन मत करो, पूछ के ही काम करो ताकि कंप्यूटर्स ख़राब ना हो। तो कंप्यूटर लैब यूज करना routines हैं, जो भी उसमें रूल्स हैं वो क्या है, जो भी नियम है वो क्या है, regulations हैं। क्लियर है। क्लास से इधर उधर जाना बेसिकली क्या है, routines हैं, लेकिन उसमें सावधानी बरतना वो सभी किसमें है, regulations में आते हैं, है ना।
कि आप अगर आप एक क्लास से दूसरी क्लास में जा रहे हो तो वहाँ पे सभी चीज़ों का ध्यान रखा जाए, धक्का मुक्की ना करो, दूसरों को डिस्टर्ब ना करो। काम से पहले स्टेशनरी प्रिपेयर करना, ये भी एक तरह का रूटीन है। और यहाँ वहाँ किसी भी तरह का गंद ना फैलाना, ये सभी चीज़ें क्या है, रूल्स एंड regulations में आती हैं, ठीक है। और देखो ये सभी चीज़ें ज़रूरी क्यों हैं, क्योंकि ये सभी चीज़ें हेल्प करती हैं क्लासरूम को अच्छे से मैनेज करने में। और क्लासरूम जब मैनेज होगी तो बिहेवियरल डिस्टर्बेंस कम होगा, बिहेवियरल डिस्टर्बेंस कम होगा तो बच्चों की लर्निंग अधिगम सबसे अच्छे तरीके से होगा। चलो देन है क्लासरूम में किसी भी तरह का खाना ना खाना, जब क्लासरूम या जो भी पीरियड है वो चल रहा हो और क्लासरूम में या स्कूल में किसी भी तरह का ऐसा खाने का पदार्थ ना लाना या इटेबल्स ना लाना जो कि अलाउ ना हो, जैसे च्युइंगम बच्चे खा के उनको बेंचेस पे चिपका देते हैं। Time to time emergency mock drills करवाना, तो ये routines में आते हैं, लेकिन ये बार बार रिहर्स होने चाहिए ताकि बच्चों को पता हो कि इमरजेंसी सिचुएशंस में क्या करना चाहिए। ये छोटा सा रूटीन है लेकिन इम्पोर्टेंट है बच्चों में एटिकेट लाने के लिए कि अगर आपको यू लू यूज करना है आप तो पहले नॉक करो, ठीक है। ये रूटीन में आता है और अच्छा बिहेवियर डेवलप करने में एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है। या परमिशन लेना कहीं पे अगर आप जा रहे हो, या इवन क्लासरूम में हम देखते थे ना कि जब मैम कहती थी कि डस्टर लेने जाओ तो मैम से या सर से अच्छे से पूछ के जाना क्लासरूम में। ऐसे ही किसी क्लासरूम में चलते क्लासरूम में डस्टर या चौक लेके मत आ जाना। तो ये सभी चीज़ें क्यों ज़रूरी हैं? ताकि हमारे अंदर एक अच्छा बिहेवियर, अच्छा व्यवहार बन सके, ठीक है। देन है जो भी वार्निंग्स हैं, एक्शंस हैं या पेरेंट्स के साथ बातचीत है, वो सभी किस में आती हैं? routines एंड regulations में आती हैं। टाइम टू टाइम चलना चाहिए और प्रॉपर रेगुलेशन के साथ या प्रॉपर नियम के साथ ये सभी चीज़ें होनी चाहिए। चलो देन हम कह सकते हैं कि रूल्स एंड रेगुलेशन या routines एंड रेगुलेशन जो भी दिनचर्या है और विनियम है, ये सभी चीज़ें ज़रूरी हैं बच्चों के अंदर गुड हैबिट्स या अच्छी आदतें इनकलकेट करने के लिए, मतलब बच्चों के भीतर वो सभी चीज़ें डेवलप करने के लिए, ठीक है। और आपने देखा होगा इस प्रॉपर लेक्चर से आपको क्या मदद मिली, इससे ये मदद मिली कि ये सभी चीज़ें ज़रूरी हैं प्रॉपर क्लासरूम को मैनेज करने के लिए, ठीक है। क्योंकि जब क्लासरूम अच्छे से मैनेज होगी, किसी भी तरह का बिहेवियरल डिस्टर्बेंस नहीं होगा, बच्चे अपनी जगह पे बैठे होंगे, टीचर की तरफ अटेंटिव होंगे, तो लर्निंग सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से होगी। और यही स्कूल का या क्लासरूम का मकसद होता है कि लर्निंग अच्छे से हो और उसके साथ अच्छी हैबिट को भी हम इनकलकेट कर, करते रहें और बच्चों की होलिस्टिक डेवलपमेंट करते रहें, ठीक है। तो आई होप इस वीडियो से आपको मदद मिली होगी, एक जनरल आइडिया लग गया होगा कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में अगर ये एग्जाम में आए तो लिखना क्या है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.